नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपके अपने YouTube channel math Guru 10 पर स्वागत करता हूं। आज और आज हम लोग प्रश्नावली 3.2 जो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म चैप्टर है उसका प्रश्नावली 3.2 का क्वेश्चन को हल कर, जो भी चैप्टर पे अगर वीडियो नया बनाना होगा उसको भी कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अब वीडियो को आगे बढ़ाते हुए प्रश्नावली 3.2 का पांचवा क्वेश्चन जो आपके सामने दिया गया है, इसमें लिखा गया है कि एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है का उसका अर्ध परिमाप 36 मीटर है। बाग की बीमाई ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे ग्राफ बनाने के लिए नहीं दिया है, सिर्फ बीमा पूछा है। तो चलिए इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे और हल करेंगे। ये जैसा कि आप लोगों ने क्वेश्चन पढ़ लिया है, इसमें ग्राफ बनाने के लिए नहीं बोल रहा, सिर्फ बोल रहा है कि आयताकार जो बाग है उसकी लंबाई और चौड़ाई को ज्ञात करिए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिख लिए हैं पहले कि माना आयताकार बाग की लंबाई, अब आयताकार बाग की लंबाई को हम एल मान लेते हैं, एल मीटर। और इस यहीं पे अगर चौड़ाई की बात की जाए तो आयताकार बाग की चौड़ाई, चौड़ाई को हम लोग बी मान लेते हैं। और अर्ध परिमाप, अब देखिए अर्ध परिमाप की चर्चा उसमें हुई है, तो हम लोग अर्ध परिमाप जानते हैं कि क्या होता है। अर्ध परिमाप मतलब परिमाप का आधा, तो परिमाप, परिमाप मतलब ये आयत का, आयत, आयत का परिमाप बटा में 2, मतलब आयत का आधा, सॉरी परिमाप का आधा। अब यहाँ पे अर्ध परिमाप होगा, तो परिमाप हम जानते हैं कि आयत, आयत का परिमाप बराबर, तो आयत का, आयत का जो परिमाप होगा, आयत का परिमाप क्या होता है कि 2 गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई हो जाता है, तो एल प्लस बी मतलब लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। तो अर्ध परिमाप क्या हो जाएगा, तो अर्ध परिमाप होगा यहाँ पर टू एल प्लस बी बटा में टू, टू से टू कैंसिल, तो अर्ध परिमाप बराबर क्या हो जाएगा एल प्लस बी। चलिए एक कंडीशन को हम लोग तो देख लिए। अब आते हैं स्थिति पहला में, जो पहला वाक्य बोला है स्थिति, स्थिति पहला में, वाक्य पहला से, वाक्य पहला से। चलिए इसको बहुत विस्तृत तरीका से हल करेंगे, बस एंड तक देखते रहिएगा आप। चलिए आगे हम वाक्य पहले को लिख चुके हैं। जैसे अगर हम अथवा यहाँ पे लिखे हैं क्या, बाघ की लंबाई बराबर चौड़ाई प्लस फोर, बोला है ना कि बाघ की लंबाई चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है, तो बाघ की लंबाई बराबर चौड़ाई प्लस 4। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि बाघ की लंबाई एल बराबर चौड़ाई क्या है बी और प्लस 4, ये सही है। अब इसके नीचे अथवा करें तो लंबाई, बाघ की लंबाई माइनस चौड़ाई बराबर 4, तो बाघ की लंबाई एल है, एल माइनस बी बराबर 4। अब ये हो जाएगा समीकरण नंबर 1, यहाँ पे हम मान लेते हैं। स्थिति पहला से, वाक्य पहला से हम लोग पहला समीकरण तो बना लिए। अब दूसरा यहाँ पे स्थिति लिखते हैं, स्थिति दूसरा, वाक्य भी दूसरा लिखते हैं, वाक्य दूसरा। अब दिया है क्या कि बाग का जो आयताकार बाग का अर्ध परिमाप है वो छत्तीस मीटर है, तो बाग का अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप बराबर छत्तीस मीटर। अब हम लोग अर्ध परिमाप तो निकाल चुके हैं यहाँ पे। अर्ध परिमाप क्या होता है, L plus B, L plus B. अर्ध परिमाप तो यहाँ पे देखिएगा, परिमाप क्या हो जाता है कि टू गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई गुणे दो, तो यहाँ पे दो से दो कैंसिल हुआ, एल प्लस बी हुआ। तो हम यहाँ पे सीधा लिख देते हैं कि लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर छत्तीस मीटर, अथवा अथवा नीचे हम लिख सकते हैं कि एल लंबाई चौड़ाई बी बराबर छत्तीस। तो ये समीकरण नंबर हमारा दो हुआ। अब इन दोनों समीकरण से हम लोग क्या करेंगे, या तो एल बराबर तो ज्ञात है एल बराबर बी प्लस फोर, अब एल का मान इस समीकरण दो में रख देते हैं, वही आपका आंसर आ जाएगा। तो आगे हम हल करते हैं इसको। चलिए आप चाहें तो यहाँ पर अगर इसका, अगर यहाँ पे एल एल को कैंसिल कर दें तो भी यहाँ पे टू बी का मान जोड़ देंगे तो आ जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे समीकरण एक से करते हैं। समीकरण एक एल माइनस बी बराबर चार, तो एल बराबर बी, यहाँ पर बी उधर जाएगा तो क्या होगा, बी प्लस चार। चलिए अब ये तो हमारा आंसर आ गया एल का, मतलब एल का मान आ गया। अब क्या करेंगे, समीकरण एक से एल का मान हो, हो गया तो एल का मान आ गया, एल का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर समीकरण एक का मान दो में रखेंगे तो दो का मान क्या है समीकरण दो की एल प्लस बी है बराबर छत्तीस है। तो यहाँ पे एल का मान रखते हैं तो क्या हो जाएगा, बी प्लस चार प्लस बी बराबर छत्तीस। ओके, अब आगे अगर हम यहाँ पर देखें तो क्या हो जाएगा कि टू बी, बी बी को एक तरफ, मतलब चर को एक तरफ अचर को एक तरफ करिए। अब ये प्लस फोर है, इधर जाएगा विपरीत में तो क्या हो जाएगा माइनस, तो छत्तीस माइनस चार। आगे हम लिख सकते हैं कि बी बराबर या टू बी बराबर यहाँ पे हो जाएगा आपका बत्तीस, अथवा बी बराबर बत्तीस बट्टे में दो, बत्तीस बट्टे में दो। तो आगे लिख सकते हैं कि बी बराबर सोलह दूना के बत्तीस, तो सोलह मीटर। चलिए बी का मान आ गया। अब बी का मान हम यहीं पे रख देते हैं, बी का मान, अब आगे बी का मान समीकरण एक में रखने पर रखने पर तो समीकरण एक क्या है? समीकरण एक है कि एल माइनस बी बराबर चार अथवा एल बराबर बी प्लस चार, तो एल बराबर क्या होगा? बी का मान सोलह है प्लस चार बराबर बीस मीटर। तो एल का मान यहाँ पे मतलब लंबाई, लंबाई बराबर बीस मीटर, चौड़ाई बराबर, और ये है आपका चौड़ाई सोलह मीटर। चलिए इसका तो आंसर आ गया, लंबाई बराबर बीस मीटर, चौड़ाई बराबर सोलह मीटर। अब अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां है और छठवां का पहला को हल करते हैं, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं हो, मतलब क्वेश्चन दिया है।
अब प्रश्नावली 3.2 का सिक्स नंबर क्वेश्चन, छठवां क्वेश्चन क्या लिखा है कि एक रैखिक समीकरण two x plus three y minus आठ बराबर जीरो जीरो दी गई है, दो चरों में एक ऐसी और रैखिक समीकरण लिखी है, मतलब इसी प्रकार एक और रैखिक समीकरण बना दीजिए ताकि जो प्राप्त युग्म हो, दोनों का युग्म होगा समीकरण एक और दो का। और ज्यामितीय निरूपण जब करें हम तो पहला क्या बनेगा, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखा हो, दूसरा समांतर रेखा हो, तीसरा संपाती रेखा हो। अगर इसके बारे में आप नहीं जानते हैं या नहीं पढ़े हैं या विस्तृत आपको जानकारी चाहिए तो हमारे प्रश्नावली 3.2 को देखिए या फिर प्रश्नावली 3.1 को देखिए जो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, या पूरे चैप्टर का सामान्य परिचय हमने दिया है और जो हमारे चैनल पर अवेलेबल है। चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं जो आगे बोला कि प्रतिच्छेदित करती रेखाएं हो, तो इस पहले क्वेश्चन को हल करते हैं। इस क्वेश्चन को हल करने से पहले इस सारणी पर ध्यान दीजिए। दिया है ग्राफ में क्रम संख्या पहला में दिया है, एक समीकरण दिया है, अनुपातों की तुलना वाले कॉलम में आइए, उसमें क्या दिया, A one by A two is not equals to B one by B two. तो ये तो आप जानते हैं क्या होता है, ग्राफीय अगर निरूपण करें इस प्रकार के समीकरण युग्म अगर बन रहा है तो प्रतिच्छेदित करते हुई रेखाएं होंगी। क्रम संख्या दूसरे में आइए, एक समीकरण दिया है, अगर अनुपातों की तुलना A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two, अगर इस प्रकार अनुपात बन रहा है कि तीनों अनुपात जब बराबर होता है तो संपाती रेखाएं बनती हैं। अगर क्रम संख्या तीसरे में आ जाए आप तो रेखा युग्म दिया है इसमें। और अब आए अनुपातों की तुलना वाले कॉलम में, A one by A two दिया है बराबर B one by B two दिया है, अब is not equals to C one by C two, अगर इस प्रकार का समीकरण युग्म बन रहा है रेखाएं ज्यामितीय निरूपण में, तो ये ग्राफीय निरूपण में क्या होगा, समांतर रेखा युग्म होगा। तो ये और आगे ये चित्र में देखिए, चित्र ए बी सी दिया है, तो चित्र ए में क्या दिया है, चित्र ए में देखिए कि चित्र ए वाला जो है ये प्रतिच्छेदित करती हुई रेखा है, चित्र बी में क्या है, ये समांतर हुई रेखा है, सी में क्या है, ये संपाती रेखा है। तो इसी प्रकार का ज्यामितीय निरूपण में बनता है और इसका विस्तृत चर्चा हम लोग कर चुके हैं। अगले
ऐसा ही प्रश्न आप लोगों ने पढ़ चुका है जिसमें two x plus three y minus eight बराबर ज़ीरो।
दिया है और पूछ रहा है ये रैखिक समीकरण एक और ऐसा, मतलब समीकरण दो को लिखिए, समीकरण एक तो दे दिया है, समीकरण दो को लिखिए ताकि ज्यामितीय निरूपण प्रतिच्छेदित करती रेखा हो, पहला क्वेश्चन दिया है, दूसरा है समांतर रेखा हो, तीसरा संपाती रेखा हो। तो हम जानते हैं जब प्रतिच्छेदित करती हुई रेखा कब होगी, जब इसका मानक रूप क्या होता है कि यहाँ पे यदि, यहाँ पर लिख दीजिएगा, यदि दिए गए समीकरण, दिए गए समीकरण की रेखाएं प्रतिच्छेदित, प्रतिच्छेदित युग्म रेखा होगी। कब होगी कि जब ए वन बटा में A two is not equal to बराबर नहीं होगा बी वन बटा में बी टू के। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि समीकरण नंबर पहला तो दे दिया है, तो समीकरण नंबर पहला यहाँ पे क्या बन रहा है कि two x plus three y minus eight बराबर जीरो, ये समीकरण नंबर पहला है। तो मतलब हम यहाँ पर इसको देखिए ग्राफ नहीं बनाना, इसमें अपने मन से एक समीकरण को लिखना है। तो समीकरण वन तो दे दिया है, एक अपने मन से दूसरा समीकरण लिखना है। तो मतलब ए वन के बाद यहाँ पे A one A two, A one और ए टू के बराबर बी वन और बी टू ना हो। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं दूसरा समीकरण, अगर यहाँ पर लिखें तब दूसरा समीकरण, दूसरा समीकरण क्या होगा कि दूसरा समीकरण हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं कि three x plus two y minus दस, तो माइनस दस अब ये हो जाएगा दूसरा समीकरण, ठीक है। जो इस आगे जो इस शर्त को पूरा करती है, जो इस शर्त को पूरा करती है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे और आगे नीचे लिख दीजिएगा कि यहाँ पे पहला समीकरण क्या है, two x plus three y minus eight बराबर जीरो, पहला समीकरण, और दूसरा समीकरण यहाँ पे बन रहा है three x plus two y minus दस, ये हो जाएगा दूसरा समीकरण, है ना। तो ये क्या है आपका समीकरण युग्म है, समीकरण युग्म, ठीक है। तो इसीलिए दूसरा समीकरण बनेगा और दूसरा समीकरण आपका three x plus two y यही बनेगा। तो दूसरा समीकरण लिख दिया हम, और इसमें सिर्फ बताया कि ज्यामितीय आकृति कैसा हो, प्रतिच्छेदित करती हुई रेखा हो। तो हम यहाँ पर मानक समीकरण तो जानते हैं कि A one by A two is not equal to B one by B two होगा, तो रेखाएं जो होंगी प्रतिच्छेदित करती हुई रेखाएं होंगी, है ना। अब दूसरा क्वेश्चन को हम लोग हल करते हैं।
अब दूसरा कंडीशन क्या दिया है कि दिया गया जो समीकरण युग्म होगा उसकी रेखाएं समांतर रेखा युग्म होगी। तो समांतर जब रेखा युग्म होगी तो हम जानते हैं यहाँ पे कि समांतर रेखा युग्म कब होगी, जब यदि दिया गया समीकरण, यदि दिया गया समीकरण युग्म, समीकरण युग्म की रेखाएं, की रेखाएं, रेखाएं समांतर रेखा होंगी, समांतर युग्म होंगी। तो कब होंगी, यदि समांतर युग्म होगी तो यहाँ पर क्या होगा कि A one by A two, A one by A two बराबर B one by B two, लेकिन क्या हुआ है ना, is not equals to C one by C two. अब यहाँ पर लिख देते हैं से तुलना करने पर, तुलना करने पर तो समीकरण एक तो हम लोग का दिया ही है। समीकरण एक क्या है कि two x, two x plus three y minus आठ बराबर जीरो। अब ये हम लोग का तो समीकरण वन है। अब इसी के आधार पर समीकरण दो को बना देते हैं। चलिए समीकरण दो को, तो समीकरण दो क्या बनेगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि दूसरा समीकरण, अब यहाँ पर क्या करना है कि A one by A two बराबर B one by B two, तो ए वन ए टू ऐसा मान रखिए कि A one by A two का अनुपात B one by B two के बराबर हो जाए, तो ऐसा हम मान रखते हैं, लिख देते हैं कि फोर एक्स मतलब क्योंकि दो दूना के चार कट जाएगा वन बाई टू। अब आगे अगर हम यहाँ पर लिख दें कि प्लस सिक्स वाई, क्योंकि चार दूना तीन दूना के छः, ये भी दो। अब यहाँ पे C one by C two को बराबर नहीं रखना है हमको, तो हम यहाँ पर लिख दे पाँच, रख दिया ये बराबर जीरो। अब ये समीकरण नंबर दो बना। आगे नीचे लिख दीजिएगा जो इस शर्त को पूरा करता है, जो इस शर्त को पूरा करता है, करता है, ठीक है। तो आपका समीकरण दो क्या हो जाएगा कि four x plus six y minus पाँच बराबर जीरो, यही आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं इसका तीसरा क्वेश्चन पर। चलिए छठवां का तीसरा जो क्वेश्चन है लास्ट पूछ रहा है कि संपाती रेखा हो। तो संपाती रेखा कब होता है, हम जानते हैं कि जब तीनों अनुपात बराबर होता है, A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two से तुलना करने पर। पहला समीकरण हम लोग को दिया ही है क्वेश्चन में, two x plus three y minus eight बराबर जीरो, ये पहला समीकरण है। इसी के आधार पर दूसरा समीकरण दिखा दीजिए ताकि ज्यामितीय निरूपण करें। तो रेखाएं क्या हो, तीसरा में संपाती रेखा हो। तो संपाती रेखा हम क्या करते हैं, पहले समीकरण, पहले समीकरण को लिखते हैं यहाँ पे two x plus three y माइनस आठ बराबर जीरो, ये होगा हमारा पहला समीकरण। अब हम यहाँ पर नीचे लिख देंगे दूसरा समीकरण। तो दूसरा समीकरण क्या हो जाएगा, अब क्या करना है कि तीनों को बराबर कर देना है, तो हम लिख देंगे तीनों को जब बराबर ही करना है तो दो दूना के चार, यहाँ पर चार एक्स लिख देंगे, दो का दो में गुणा दो से दो कट जाएगा वन बाई टू प्लस आगे कर देते हैं कि यहाँ पे सिक्स वाई, अब देखिए यहाँ पे माइनस एट है तो माइनस लगाइए और आठ दूना के सोलह, ये भी वन बाई टू सोलह बराबर जीरो बराबर समीकरण ये दो हो जाएगा, जो इस शर्त को पूरा करता है, पूरा करता है। चलिए आगे अगर इसको सिद्ध करना होगा तो वही जो मानक समीकरण है A one X B one Y plus C one बराबर zero, A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो से क्या तुलना करने पर, तुलना करने पर तो तुलना करके आप सिद्ध कर सकते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हम यहीं पर सिद्ध करें तो ए वन ए टू का मान क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसी पर रख दें हम A one by A two B one by B two बराबर C one by C two.
अगला 3.2 का सातवां क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, बोलना है कि समीकरण x minus y plus one बराबर zero और three x plus two y minus बारह बराबर जीरो का ग्राफ खींचिए।
A one का मान क्या होगा दो, ए टू का मान क्या होगा चार, बी वन का मान क्या होगा तीन, बी टू का मान क्या होगा छः, सी वन का मान होगा माइनस आठ, सी टू का मान होगा माइनस छः।
एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए।
अब यहीं पर इसको अगर हम रख दें यहाँ पे तो पता चल जाएगा हमको समीकरण हमारा सही है कि नहीं है।
मतलब जो रेखा यहाँ पर तो बोल रहा है कि त्रिभुजाकार, जब त्रिभुज बनेगा तो हम तो जानते हैं शीर्ष होगा, और शीर्ष पर कोई दोनों रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करेगी ही करेगी।
अब यहाँ पर क्या करेंगे कि रख दीजिए ए वन का मान क्या होगा दो बटे में ए टू का मान चार बराबर बी वन का मान तीन, बी टू का मान छः बराबर माइनस एट, क्यों सी वन का मान सी टू का मान माइनस सोलह, माइनस माइनस कैंसिल, दो दूना के चार वन, तीन दूना के छः, आठ दूना के सोलह।
तो चलिए अब इसको जो त्रिभुजाकार पटल बनेगा उसको छायांकित करना मतलब रंगना है। चलिए इसको बहुत
अब यहाँ क्या हो जाएगा कि वन बाई टू बराबर वन बाई टू बराबर वन बाई टू। तो क्या है ये सभी अनुपात इसका बराबर है, जब अनुपात बराबर है तो संपाती रेखा है। चलिए अब दूसरा समीकरण आपका यहीं पे दिया है, जो दूसरा समीकरण यहाँ पे है यही आपका आंसर होगा। ओके, अब लास्ट क्वेश्चन इस प्रश्नावली का 3.2 का सातवां क्वेश्चन है, उसको हल करते हैं।
अगला 3.2 का सातवां क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, बोलना है कि समीकरण x minus y plus one बराबर जीरो और three x plus two y minus बारह बराबर जीरो का ग्राफ खींचिए। एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। मतलब जो रेखा यहाँ पर तो बोल रहा है कि त्रिभुजाकार, जब त्रिभुज बनेगा तो हम तो जानते हैं शीर्ष होगा, और शीर्ष पर कोई दोनों रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करेगी ही करेगी। तो चलिए अब इसको जो त्रिभुजाकार पटल बनेगा उसको छायांकित करना मतलब रंगना है। चलिए इसको बहुत विस्तृत तरीके से हल करेंगे, आगे इस वीडियो को बढ़ाते हैं।
जैसा कि आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर सात प्रश्नावली 3.2 का क्वेश्चन नंबर सात को पढ़ चुका है, इसमें दो समीकरण दिया है।
X minus y plus one बराबर ज़ीरो और दूसरा है three x plus two y minus बारह बराबर ज़ीरो। बोला है कि ग्राफ खींचिए, सिर्फ ग्राफ खींचना है, इसमें संगत असंगत या रेखाएं प्रतिच्छेदित करती हैं, समांतर हैं या संपाती हैं, इसको कुछ नहीं बताना, सिर्फ ग्राफ खींचना है। तो समीकरण दो तो हमारा बन गया है, पहला दूसरा। अब हम क्या करते हैं कि समीकरण एक से, तो समीकरण एक से क्या करेंगे, समीकरण एक, अब एक से कुछ नहीं करना, एक से तालिका बनाना है क्योंकि हमको ग्राफ सीधा बना देना है। तो समीकरण एक की तालिका, तालिका बनाने पर, तो चलिए समीकरण एक की तालिका बनाने पर इसी के बगल में हम लिख देते हैं समीकरण दो, समीकरण दो की तालिका, तालिका बनाने पर। और एक बात हम बताना चाहेंगे, जब आप लोग एग्जाम में हल करिएगा तो ऐसे बगल में मत तालिका बनाइएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको कॉपी को फिल करना होता है, भरना होता है, मतलब आपको पेज दिखाना भी होता है, क्योंकि एक पेज में अगर हल कर दिए पूरा क्वेश्चन तो उससे मतलब तो है नहीं, कॉपी पूरा दिया आपको, पूरा कॉपी भरिएगा और लाइन बाई लाइन नीचे ऊपर लिखिएगा। आगे हम क्या करते हैं कि समीकरण एक की तालिका बनाने पर और समीकरण दो की तालिका बनाने पर, तो समीकरण प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पर अगर अथवा की बात करें तो यहाँ पर अथवा टू वाई बराबर बारह माइनस ये तीन क्या जाएगा अपोजिट में, तो माइनस तीन एक्स बटा में, आगे करिए कि यहाँ पर सिर्फ y बराबर लिखिए, तो y बराबर बारह माइनस थ्री एक्स बटा में टू, ये हो जाएगा आपका y का मान। अब इस प्रकार इसी से हम लोग मतलब यहाँ y का मान ऐसा रखना है और x का मान ऐसा रखना है कि ये दोनों पक्षों का मान बराबर हो जाए। Y बराबर x plus one है, यहाँ पर y बराबर बारह माइनस तीन वाई बटा में दो है। अब यहाँ पर ऐसा मान रखना है x का, यहाँ पर x का ऐसा मान रखना है कि y के मान के बराबर हो जाए। चलिए, और उसमें एक जोड़ना भी है, x का मान यहाँ पर हम जीरो रख देते हैं, x का मान जीरो रखते हैं तो y का मान यहाँ पर वन रखते हैं, क्योंकि जीरो प्लस वन वन। अब देखिए x का मान यहाँ पर वन रखते हैं, वन वन दो टू, और y का मान भी टू रखते हैं यहाँ पे, और x का मान टू रखते हैं और y का मान थ्री रखते हैं। इसी प्रकार टेबल टू में आए, अगर तालिका दो में आए, समीकरण दो में आए, तो समीकरण दो में पहले हम जीरो से स्टार्ट करते हैं इसका भी, तो इसका भी अगर जीरो से स्टार्ट करें तो x का मान जीरो रखें, x का मान जीरो रखेंगे तो x का मान जीरो, अब बा यहाँ पर बारह, अब बारह बाई टू तो क्या होगा छः, तो इसलिए y का मान छः। अगला अगर x का x का मान दो रखें, दो तिहाई छः, बारह में से छः जाएगा छः और बटा में दो, दो तिहाई छः तो तीन, तो इसीलिए यहाँ पर तीन, y बराबर तीन। आगे अगर यहाँ पर x का मान हम चार रखें तो चार तिहाई बारह, बारह माइनस बारह जीरो, और जीरो बट्टा में टू जीरो, तो यहाँ पर चार तिहाई बारह और y का मान जीरो। चलिए अब ये तालिका हमारा बन गया। अब इस तालिका से हम लोग क्या करें, ग्राफ का निरूपण करते हैं। तो चलिए ग्राफ बना लेते हैं।
चलिए, जो हम लोग दोनों तालिका बनाए थे समीकरण एक से और समीकरण दो की तालिका बनाने पर, अब हम क्या किए हैं कि दोनों तालिका तो बना लिए थे, अब ये दोनों तालिकाओं को ग्राफ पर स्थापित करने पर, अब ग्राफ के रूप में स्थापित कर रहे हैं तो देखिए ये वाला आप लोग जानते हैं कि ग्राफ में दो लाइनें होती हैं, एक क्षैतिज होती है, एक ऊर्ध्वाधर होती है, मतलब एक हॉरिजॉन्टल होती है और एक वर्टिकल होती है ऐसे। तो यहाँ पर ऊपर क्या लिखा है, एक्स अक्ष, एक्स अक्ष, ठीक है। और यहाँ पर नीचे हम दिखाना चाहेंगे आपको, ये नीचे हो गया आपका वाई डैश अक्ष, इसको बोलते हैं वाई डैश अक्ष, ठीक है। ये इधर दिया एक्स डैश अक्ष और एक्स अक्ष, इसके बारे में तो आप लोग परिचित हैं कि ग्राफ कैसे बनेगा। अगर इस ग्राफ को बनाना नहीं जानते हैं आप तो इस चैप्टर का जो एक लंबा चैप्टर था, हमने भाग तीन यानी तीन भाग में इसको कंप्लीट किया है। पहला 3.1 में बहुत अच्छे तरह से ग्राफ बनाना हम लोग जो 3.1 में और 3.2 के भाग 1 में भी बहुत अच्छी तरह से ग्राफ बनाना हम लोग सीखे हैं। और इसको भी देख लीजिए आप लोग। और इसमें क्या करना है कि इसमें सिर्फ बोला था ग्राफ का निरूपण करिए, तो हम लोग यहाँ पे तो ग्राफ बना लिए हैं और जो एक्स वाई का मान रखे थे निर्देशांक का, उसी के तरह मतलब उसी की उसी के हिसाब से यहाँ पर देखिए ए एक्स का मान, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो पहला रेखा है पहले रेखा पे पहले समीकरण लिख देते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं पहला समीकरण। चलिए पहला समीकरण क्या है इसमें कि x minus y plus one बराबर ज़ीरो, ये हम लोग का पहला समीकरण था। अब ये तो पहला समीकरण हो गया। अब इस पर क्या लिखते हैं, दूसरा समीकरण। अगला दूसरा समीकरण क्या था, three x plus two y minus बारह बराबर ज़ीरो। अब जो समीकरण एक की समीकरण फर्स्ट तालिका, मतलब समीकरण एक की पहली तालिका में क्या था, अब देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ये तो वाई अक्ष का मान है, आप लोगों को पता ही होगा, और ये एक्स अक्ष की मान है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, x बराबर हम लोगों का क्या था, पहला जीरो था, तो x बराबर क्या यहाँ पे स्टार्ट करिए तो जीरो है, और y का मान एक था, तो वही मान यहाँ पे हम रख सकते हैं कि x का मान जीरो था, y का मान एक था। चलिए ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बिंदु, ऊपर जगह नहीं है, हम यहीं पे लिख देते हैं कि अगला x का मान यहाँ पर क्या है, x का मान एक है, y का मान दो है। X का मान एक है, y का मान दो है, तो यहीं पर हम लिख देते हैं x का मान एक है और y का मान दो है, y का मान दो है। अब आगे यहाँ पर देखिए ये बिंदु पर प्रतिच्छेदित कर रही है, मतलब दोनों जो समीकरण है उसकी दोनों रेखाएं किसी बिंदु पर प्रतिच्छेदित करेगी, हम तो बोले थे पहले, तभी तो ये त्रिभुज बनेगा। तो त्रिभुज यहीं पे बन रहा है तो इसका शीर्ष हुआ। अब इसका हम यहाँ पे निर्देशांक लिखते हैं कि क्या होगा, दोनों का तो सेम ही होगा। अब देखिए यहाँ पर इसका क्या है दो, एक्स का मान क्या है दो, वाई का मान क्या है तीन। तो एक्स का मान पहले लिखते हैं तो दो और वाई का मान तीन लिख दिए। अब यहाँ पर आ जाते हैं तो एक्स का मान क्या है, तो एक्स का मान ये देखिए एक्स का मान चार है, एक दो तीन चार, ओके, अब आगे अगर बात करें y का मान, तो y का मान तो यहाँ पर एक आएगा, यहाँ पर दो आएगा, यहाँ पर तीन आएगा, लेकिन यहाँ पर जीरो चल रहा है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, x का मान, x का मान क्या होगा चार और y का मान जीरो हो गया। अब यहाँ पर नीचे पूरा देख लीजिए। अब यहाँ पर बोला था छायांकित करने के लिए, हमने पेंसिल से छायांकित कर दिया जो त्रिभुज बना, क्यों कि यहाँ पर जो कट प्रतिच्छेदित बिंदु है और यहीं से हमारा जीरो पॉइंट वन और जीरो कमा वन, एक कमा दो निर्देशांक, दूसरा है दो कमा तीन, एक्स वाई का मान लिख लिए और यहाँ पे प्रतिच्छेदित कर रहा था। हमने क्या किया कि यहाँ पर मिलेगा ही, अब ये त्रिभुज हमने बना दिया। अब बने हुए त्रिभुज को आप क्या कर सकते हैं कि बोला था छायांकित करने के लिए, तो पेंसिल से छायांकित कर लीजिएगा। आगे एक ऊपर निर्देशांक बच रहा है, हम क्या करते हैं कि इसको भी लिख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए छः है, छः तो y का मान छः है ना, और x का मान देखिए तो x का मान क्या है यहाँ पर जीरो है, क्योंकि x का मान यहाँ पर जीरो होगा। X का मान यहाँ पर कैसे चल रहा है, x का मान ध्यान रखिएगा चल रहा है यहाँ से ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर चलाइए तो चल रहा है वर्टिकल, ऐसे लंबवत लंबवत चल रहा है, और y का मान क्षैतिज जैसे चल रहा है। यहाँ पर x का मान क्या चल रहा है जीरो, तो x का मान यहाँ पर लिख दीजिएगा जीरो और y का मान छः। चलिए ये ग्राफ भी आपका कंप्लीट हो गया। तो चलिए प्रश्नावली 3.2 का लास्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या नोट कर सकते हैं। चलिए तो धन्यवाद। और इसी तरह कुछ नया सीखने के लिए, कुछ अच्छा सीखने के लिए और अपने आप को बेटर करने के लिए हमारे चैनल पर विजिट करिएगा और बहुत सारे वीडियो इसमें दिया है और इसके तीनों भाग को देखिएगा, क्योंकि जब तक तीनों भाग को देखेंगे नहीं, एक भाग आप देखेंगे तो समझ में उतना आएगा नहीं, बशर्ते हमने कोशिश किया है कि अच्छे से आपको समझा दें। चलिए धन्यवाद।